Like a body and the third rule which means which is inside you इसका मतलब सीधा सा है कि यहां बठा हर वेक्ति कभीर ही है तो उन सारे कभीर को जो यहां है उन सब को मैं साहब बंदगी करता हूँ साहब बंदगी इसलिए कि जब कभीर के ट्रदीशन में हम मिलते हैं तो एक दूसरे को greet ऐसे ही करते हैं साहब बंदगी मतलब Almighty और सद्गुरू और that power which resides you, I bow down जो आपकी अंदर है आपको नहीं वो शरीर को नहीं लास र को हम साहब बंदगी करते हैं तो आप सबको बंदगी और साथ में ठेर सारा धन्यवाद भी कि आप सुनने के लिए उपस थे थे हैं आज का जो मेरा topic है वो है कहत कबीर सुनो भाई साधो देखे इस बात को जैसे ही शुरू किया जाए कहत कबीर सुनो भाई साधो कबीर कोई conditioning नहीं कर दा है वो कह रहे हैं और फिर कहने सुनो और फिर साधो whatever he is saying is not compelling you to follow those things he is saying just listen, consider, think, meditate and then follow if you find it worth मतलब अगर कबीर के हाँ देखें तो पूरी की पूरी स्वतंत्रता अपनी बात समझने और समझाने का क्योंकि कबीर अपने आपको अलग नहीं रखते कबीर साब की बहुत खास बात जो है वो ये है कि कबीर कभी अकेले बैठ कर कुछ नहीं करते उन्हें जब भी कुछ कहना होता है तो लोगों के बीच में खड़े होते हैं इसलिए वो कहते हैं कि कभीरा खड़ा बजार में लिये लुकाठा हाथ जो घर जारे आपना चले हमारे साथ अब देखें कहां खड़े हैं बाजार में जब कभी भी हम अपने कमरो में बैठ कर कभी को लिक रहे होते हैं समझ रहे होते हैं या फिर कुछ और भी समझ रहे होते हैं तो उतने ज्वलंत नहीं हो पाते because we are unable to understand the circumstances which is outside and if you really want to write if you really want to say whatever coming from inside it is very important for you all to just go in a market place because there you will deal with different kind of situations where there are different people who can't be some kids talk, sometimes they talk to you some other, sometimes they talk to you some of those people talk to you some of those who talk to you sometimes they talk to you the most important thing is this and they say, I miss who I am? Primi को कहते हैं प्रेमी हेरत मैं फिरूं प्रेमी मिला न कोई प्रेमी से प्रेमी मिले विस्ते अम्रित होई अब कैसा प्रेमी कौन प्रेमी क्या वही जिसमें हम सब कहा से हुए हैं that is called fallen in love most of the time we used to declare this way only I've fallen in love with you Kabir is not talking about that fallen in love because whenever you fall it's just an accident अब कभी ऐसे गिरते हैं क्या जब कभी भी conscious नहीं होते हैं जब कभी बहुत साधान नहीं होते हैं तभी गिरते हैं that's why Kabir is saying I'm not talking about fallen in love because Kabir का जो प्रेम है ये बहुत अलग है वो कहते हैं even I'm not talking about being in love जहां थोड़ी understanding है उसकी भी बात नहीं करें जहां हम समझावतों पे प्रेम करते हैं